IVTV देखता है इंडिया।
इस वक्त बिहार की सियासत से एक बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, जहां nitish kumar ने राजद में बड़ी सेंधमारी कर दी है। इसका मतलब nitish kumar ने एक बार फिर से तोड़ा है राजद को। पहले हम आपको बता दें कि बिहार में हुए उपचुनाव में jdu के जीत के बाद राजद में मायूसी बनी हुई है और इसी बीच nitish kumar ने राजद को और कमजोर करने में एक बार फिर से सफल हो गए हैं। जी हाँ, राजद के टिकट से कुम्हरार विधानसभा से चुनाव लड़े पूर्व उम्मीदवार dr dharmendra kumar आज JDU में शामिल होंगे। वे अपने हजारों समर्थकों के साथ आज JDU में शामिल होंगे। इसकी तैयारी पूरी कर ली गई है। डॉक्टर धर्मेंद्र को शामिल करने के लिए खुद JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष lalan singh, प्रदेश अध्यक्ष umeshkushwaha, ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार, शिक्षा मंत्री विजय चौधरी, जल संसाधन मंत्री संजय झा, जहानाबाद के सांसद चंद्रशेखर चंद्रवंशी सहित कई JDU के बड़े नेता मौजूद रहेंगे। dr dharmendrakumar Chandravanshi ने कहा है कि मुख्यमंत्री nitish kumar ने अति पिछड़ों को सम्मान देने का काम किया है। उन्होंने न्याय के साथ विकास का माहौल स्थापित किया है, जिसकी वजह से लगातार राज्य में एक बेहतर माहौल कायम हुआ है। इसी को ध्यान में रखते हुए JDU में आज वो शामिल हो रहे हैं। मुख्यमंत्री ने शिक्षा और महिलाओं को आगे बढ़ने के लिए काफी कुछ कार्य किया है, खासकर बेटियों और महिलाओं को बेहतर माहौल बिहार में दिया है। बता दें कि जब से JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष lalan singh बने हैं, तब से लगातार यह देखने को मिल रहा है कि JDU अपनी विपक्षी पार्टियों को तोड़ने की कोशिश कर रही है और इसी क्रम में कहीं ना कहीं कामयाबी भी उसे हासिल हो रही है। राष्ट्रीय अध्यक्ष lalan singh की अगुवाई में JDU ने यह कारनामा किया है। आपको बता दें कि आज कुछ ही देर के बाद dr dharmendrakumar राजद से हैं और JDU की सदस्यता ग्रहण करेंगे। हम कह सकते हैं कि राजद और JDU की लड़ाई में JDU की अब बड़ी जीत है। अब देखने वाली बात होगी कि इसके बाद राजद की तरफ से क्या कुछ प्रतिक्रिया सामने आती है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आप देख रहे हैं IVTV। धन्यवाद।